हम लोग दोस्तों बीपीएससी का बैच नहीं कराते हैं, हम लोग चार साल से जो है वो जेपीएससी का ही बैच करा रहे हैं और इसी में हम लोग का स्पेशलाइजेशन है, इसी में हम लोग का रिजल्ट भी आता है, ठीक है। तो आज लास्ट जो है वो जेपीएससी का मेंस का Demo Class है। और मेंस क्यों करवा रहे हैं आपको बता ही दिए, क्योंकि अभी मान के चलिए कि फरवरी मार्च से पहले जो है नोटिफिकेशन नहीं आने वाला है, क्योंकि अभी तो 11 टू 13 JPSC के प्रोसेस पूरा नहीं हुआ है, तो अभी काफ़ी समय है, है ना। और मेंस में आपको बोले ना, मेंस में 40 में 16 नंबर भी मिलता है, 20 भी मिलता है, 24 भी मिलता है, 28 भी मिलता है, इतना ज़्यादा वेरिएशन है, ठीक है। पीटी तो कम समय में भी हो सकता है, उसका टेंशन नहीं है, लेकिन मेंस जो है उसके लिए काफ़ी समय चाहिए और उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है डाइवर्सिटी और वेरिएशन है। तो पहले 8 बजे जो है आशीष सर एंशिएंट हिस्ट्री का क्लास लेंगे, आपको बता ही दिए, काफ़ी अच्छा कमांड है सर का, बहुत अच्छे अच्छे चीज़ों आपको जानने को समझने को मिलेंगी। प्लस जो भी टॉपिक पढ़ाया जाएगा वो आपको क्वेश्चन आंसर के थ्रू कि हाँ अगर ये क्वेश्चन पूछेगा इसको कैसे अटेम्प्ट लेना है, कैसे भूमिका लिखना है, इंट्रोडक्शन, कैसे बॉडी, कहाँ डायग्राम जाएगा, कहाँ कंक्लूजन। उसी तरह Geography में धीरज सर जो है मैप से आपको समझाएंगे, क्योंकि Geography और बायोलॉजी दो ऐसा सब्जेक्ट है जिसको तो मतलब डायग्राम और मैप के थ्रू ही समझा जाता है। तो वहाँ भी जो है क्या क्वेश्चन बन सकता है, कैसा इंट्रोडक्शन, कैसा बॉडी, कहाँ डायग्राम, क्या कंक्लूजन, तो क्वेश्चन आंसर मीडियम से आपको बताया जाएगा। साथ ही साथ आपको जो है बैच के साथ जम के मेहनत करना होगा। ये नहीं कि आप सोचिए कि स्पून फीडिंग होगा, हमको बस पीडीएफ दे दिया गया बस काम हो गया, नहीं, आपसे जो है क्वेश्चन लिखवाया भी जाएगा, डिस्कस भी होगा, क्लास में क्वेश्चन पूछा भी जाएगा। मतलब 50% एफर्ट हमारे साइड से लगेगा और 50% मेहनत आपको करना होगा, ठीक है। तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो लोग मुझे Whatsapp नंबर पे मैसेज करिए, मैं आपको 7:50-55 तक जो है आपको लिंक दे दूंगा। और जो लोग कल आए थे उनसे रिक्वेस्ट है कि आज भी आइए, आज कल आप कुछ टॉपिक को देखें, आज फिर से अपना टॉपिक देखिए, एक नया टॉपिक आज कराया जाएगा। और Whatsapp नंबर आपको पता ही हो गया होगा, 6299319155, ठीक है। तो ये आज Last Demo Class है और आपको बोला ही कि अगर आपका 14 JPSC सपना है, ठीक है, 14 JPSC अगर आपका सपना है तो अभी से लगना होगा, ठीक है। 11 टू 13 JPSC में भी क्या हुआ, जो लोग 2023 से, कोई जनवरी से, कोई मार्च से, कोई अप्रैल से, जब JPSC एग्ज़ाम का नामो निशान नहीं था, उस समय से जो लोग भी लगे उन्हीं का पीटी निकला और उन्हीं का मेंस का भी परफॉर्मेंस बढ़िया हुआ है, ठीक है। यहाँ अगर इंतज़ार करिएगा, और यहाँ पे 90% स्टूडेंट यही मिस्टेक करते हैं और इसी वजह से जो हमका रिजल्ट नहीं होता है। क्या इंतज़ार करते हैं कि नोटिफिकेशन जब आएगा हम 2 महीना में तोप मार लेंगे, ऐसा नहीं होगा ना, ठीक है। आपको पहले से लगना पड़ेगा।
तब तो जाके कंसेप्ट बनेगा, बहुत सारी चीज़ें याद भी करनी होती हैं, समझने को भी है। तो जो पहले से प्रोसेस में आएगा वो बाजी मार लेगा, ठीक है। बाकी आप Demo Class में आइए और ख़ुद देखिए कि मतलब टीचर्स कैसे चीज़ों को अलग तरीके से और इंटरेस्टिंग वे में। जनरली क्या होता है आपको पता है ना कि हिस्ट्री में जो मॉडर्न है उसमें सबको मज़ा आता है, गांधी जी और बाकी जितना कांग्रेस का जो भी चीज़ हुआ उसमें सबको मज़ा आता है। लेकिन जो प्राचीन भारत है, ठीक है, एंशंट हिस्ट्री जो मेडाइवल है, वहाँ पे जो है दिमाग काम नहीं करता, बाउंसर चला जाता है। और कुछ स्टूडेंट के साथ वही चीज़ Geography में भी होता है कि मतलब लिंक नहीं कर पाते मैप के साथ। तो दोनों आपको जो होता है इजी तरीके में जो है इंटरेस्टिंग वे में आपको समझाया जाएगा यार।